ओम शांति। तो बाबा जो हमें नवीनता के लिए प्रेरित करते हैं, जो नई बातें जीवन में धारण करने के लिए कहते हैं, उनकी तरफ हमें बहुत अटेंशन देना पड़ेगा। तो आज की मुरली में प्यारे बाबा हम बच्चों को समझदार और बुद्धू, मुझे आज बुद्धू बहुत अच्छा लगा शब्द, है ना, कितना अच्छा है। बाबा कहते कोई कुछ नहीं करता तो बुद्धू है। हम कितने सारे शब्द उसके लिए वर्णन करते हैं <laughs> लेकिन जो अपना कल्याण नहीं करता बाबा उसको कितने प्यार से कहते हैं बुद्धू है, है ना। तो बाबा कहते हैं समझदार और बुद्धू, ज्ञानवान और बुद्धू का अंतर हमें समझना चाहिए। तो समझदार ज्ञानवान किसे कहेंगे? जो आत्मा अपना कल्याण समझे, किन बातों में मेरा कल्याण है उसकी अक्ल आत्मा को हो तो उसको कहेंगे समझदार ज्ञानवान। अब आप देखो आज सुना ना न्यूज़ में कि स्टैम्पिड में, है ना, स्टैम्पिड में कितने लोग वहाँ पर आहत हुए। हाँ, तो देखो वैसे तो भक्ति मार्ग में है लेकिन ज्ञानवान नहीं कहेंगे, है ना, क्योंकि अगर हमें यही नहीं समझ आता कि हम कैसे चल रहे हैं, कैसे उठ रहे हैं, उससे हमें नुकसान हो जाएगा, है ना। अगर हम एक, एक संगठन में बिहेव कैसे करें, उससे अपना नुकसान होगा या नहीं होगा, उसकी भी अक्ल नहीं है, तो फिर उसको ज्ञानवान नहीं कहेंगे। अभी ज्ञान की तो बहुत ऊंची बात है, लेकिन कॉमन सेंस भी नहीं कहेंगे, है ना। और कॉमन सेंस की बात कहें तो अभी जैसे न्यू ईयर पर जिस प्रकार से अभी भी लोग पुराने ढंग से मनाना, है ना, जो पुरानी उनके संस्कार है उसकी, उसके खींच के अनुसार मनाने का प्रयास करते हैं, उसमें कितने नुकसान और कितने रिस्क में अपने आप को डालते हैं, वो भी कोई कॉमन सेंस की बात नहीं है। लेकिन बाबा हमें इतना तो बाबा अज्यूम करते हैं कि हमें कॉमन सेंस है, है ना, लेकिन बाबा ज्ञान की बात करते हैं कि ज्ञानवान किसे कहेंगे। बाबा आज कहते हैं जो सेवा करे उसको ज्ञानवान कहेंगे, क्योंकि एक ही एक ही तरीका है, there is only one way जिससे हम प्राप्ति स्वरूप बन सकते हैं, वो है सेवा से। सेवा और मेवा, है ना। कल भी ये बात थोड़ा अंडरलाइन कराई थी, सेवा में मेवा समाया हुआ है। तो जिसको समझ आ जाता है कि पाने का फॉर्मूला देना है, स्वकल्याण का फॉर्मूला विश्व कल्याण है, वो ज़रूर वो आत्मा, और ये एक आध्यात्मिक रहस्य है, वो राज है जो हम समझते हैं। दुनिया में मनुष्य समझता है स्वार्थी बनकर या पाकर वो भरपूर हो जाएगा, लेकिन बाबा कहते हैं स्वार्थ से नहीं, निस्वार्थ सेवा से हम भरपूर बनेंगे, है ना। तो ज्ञानवान कौन होता है? जो इस बात को समझकर शौक से सेवा करता है, रुचि से सेवा करता है, तो इसको ज्ञानवान कहते हैं। मुझे याद है बाबा के पीछे एक मुरली चली थी, उसमें बाबा ने भाग्य की लकीरें बताई थी, है ना, चार लकीरें, जो भाग्य की लकीरें मस्तक पर चमक रही हैं, अव्यक्त मुरली थी। तो उस अव्यक्त मुरली में एक जो भाग्य की लकीर थी वो निमित्त और निर्माण भाव से सेवाधारी बनना, है ना, इसको भाग्य की लकीर बताया गया। तो एक कन्या है, वो अभी ज्ञान में नया नया चलती है, उसको एक वर्ष हुआ है, तो उसने मुझे बहुत प्यारा प्रश्न लिखकर भेजा था कि दीदी मैं ये तो समझती हूँ कि बाबा को पहचानना भाग्य है, बाबा की पालना लेना भाग्य है, लेकिन ये निस्वार्थ सेवा भाग्य है, ये कैसे है, है ना। तो बुद्धि में ये बात इतनी जल्दी नहीं बैठती है। तो फिर उसको मैंने समझाया कि नियम कहता है कि गिविंग is receiving, है ना, जो देता है वही देवता है, और देवता का गायन है कि अप्राप्त नहीं कोई वस्तु उनके खजाने में। तो जो देता है वही भरपूर बनेगा, ये सिद्धांत है। और इसीलिए जिस आत्मा के अंदर ये संस्कार, जिसकी बुद्धि में ये बात बैठ जाती है, उसको कहेंगे भाग्यशाली, उसको कहेंगे ज्ञानवान। और फिर बुद्धू बाबा कहते हैं जो लेकर ही खुश होता रहता है, है ना, मुझे क्लास मिल रही है। कई ऐसे होते हैं सेंटर पे फ़ोन करेंगे ना कि इस कोर्स की कितनी फ़ीस है, तो आप कहेंगे ये फ्री है तो बड़े खुश हो जाते हैं, फ्री है, है ना, फ्री है, फ्री है, बड़े खुश हो जाते हैं। तो लेने लेने के लिए बड़े खुश हो जाते हैं कि फ्री है तो कुछ देना नहीं पड़ेगा। लेकिन बाबा कहते हैं इतनी तो समझ होनी चाहिए ना कि दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं होता। <laughs> और फ्री, जो चीज़ फ्री दिखती भी है या जिसकी वैसे चार्जेस नहीं होते, उसमें भी कर्म की गति तो हमें समझनी ही होती है कि जहाँ हम लेते हैं वहाँ देना है, है ना। तो बाबा हमें कहते हैं कि इस रूप से जिन बच्चों को ये बात समझ आ जाती है कि जब हम बाबा से इतनी सेवा लेते हैं तो हमें बाबा सेवा के लिए प्रेरणा देते हैं, तो हमें भी सेवा करनी ही होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि हम सिर्फ सेवा लें और सेवा दें नहीं। और बाबा कहते हैं चलो सेवा नहीं भी देंगे तो फिर उसको क्या कहेंगे, बुद्धू, है ना, कि उसको अपना भाग्य बनाना नहीं आता। तो बाबा तो ज़्यादा कुछ नहीं कहते, तो बस इतना कहकर छोड़ देंगे। तो ये आज बाबा कहते हैं। और इसमें भी फिर बाबा बहुत अच्छे से स्पष्ट करते हैं आज मुरली में कि सिर्फ सेवा करना ये नहीं, पहले तो सेवा क्या है उसको भी समझना पड़ता है और फिर सेवा के लायक बनना, है ना, सेवा के लायक बनना। तो हम सबको पता है कि तन मन धन समय श्वास संबंध मन वचन कर्म से सेवा होती है, है ना। तो और उसमें भी जो ज्ञान सुनाने की सेवा है उसको बहुत महत्व दिया जाता है। बाबा हर मुरली में कहते हैं कि हर बच्चे को मेरा परिचय दो, ज्ञान सुनाओ। तो कई बार बच्चों को ऐसा आता है कि हम भी सबको परिचय दें, ज्ञान सुनाएं, लेकिन हम जब ज्ञान सुनाते हैं तो हमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि हम समझें कि हम सर्विसेबल होकर सर्विस कर सकते हैं। अगर हमारे में योग्यता नहीं है, अगर हमारे अंदर सर्विसेबिलिटी नहीं है, तो हम सर्विस नहीं कर सकते। अगर किसी में बिजनेस एक्यूमेन नहीं है, बिजनेस की समझ नहीं है, और बिजनेस करने जाएगा तो क्या होगा, डुबो के आ जाएगा पैसा, है ना। तो ऐसे ही जिसके अंदर सेवा की समझ, योग्यता नहीं है, वो सेवा करने जाएगा लेकिन डिसर्विस कर कर आएगा, क्योंकि वो एक बार मुंह खोलेगा तो चार को पता चलेगा यहाँ बिल्कुल नहीं जाना है, है ना, इनको कोई अकल नहीं है। <laughs> तो ये बात हमें समझनी है। और बाबा हमें आज बहुत सारी बातें इसमें अंडरलाइन कराते हैं। पहले वाचा सेवा की ही बात लेते हैं। तो बाबा आज हमें पहली बात कहते हैं कि जिसके अंदर विकार है उसकी वाणी का प्रभाव नहीं हो सकता।
और मैं कई बार ऐसा सोचती थी, ज्ञान से पहले भी सोचती थी कि ये व्हाट्सएप और सोशल मीडिया की दुनिया में कितने ज्ञान के मैसेजेस फॉरवर्ड होते हैं। आप कभी विचार करके देखो, आज दुनिया में हर व्यक्ति के पास, चाहे बाबा का ज्ञान ही बात है, लेकिन छोटे वीडियोस, बड़ी क्लासेस, हर प्रकार से है ना फॉरवर्ड होते रहते हैं। ज्ञान भी जो है वो भी लिख कर भेजते रहते हैं व्यक्ति, या दुनिया में भी गीता के कोट्स या ऐसे भी कितनी सारी बातें फॉरवर्ड होती रहती हैं। और जिस प्रकार से ज्ञान का संचार हो रहा है दुनिया में, दुनिया को तो बदल जाना चाहिए। <laughs> लेकिन इतनी मैसेजेस पढ़ते हुए, फॉरवर्ड होते हुए दुनिया की हालत पतन की तरफ क्यों जा रही है? क्योंकि बाबा हमें सीक्रेट सुनाते हैं कि जो आत्मा जिस धारणा में रहती है, वो जो बात कहती है या भेजती है, बाबा को अगर आपको याद हो तो कल या परसों की मुरली में बाबा ने कहा कि अगर आप देही अभिमानी होकर पत्र लिखेंगे तो वो वहाँ पढ़ के गदगद हो जाएंगे। इतना भी बाबा स्पिरिचुअल लॉ हमें समझाते हैं कि अगर मेरे अंदर पवित्रता है, मेरे अंदर धारणा है ज्ञान की, तो मैं आत्मा एक मैसेज भी दूंगी तो उससे भी कल्याण हो जाएगा। मैं एक टाइप करके एक मैसेज भी भेज दूंगी ना, उससे भी कल्याण होगा। मैं कोई भी शब्द मुख से कहूँगी उसकी छाप पड़ेगी। लेकिन अगर स्वयं में धारणा नहीं है तो भले कितनी भी ज्ञान की बातें सुना दे, जैसे हमने सुना और कुछ किया नहीं तो सामने वाला भी सुनेगा और कुछ नहीं करेगा, है ना। तो बाबा कहते ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि कई बार बच्चों को ये समझ नहीं आता कि ज्ञान की सेवा करने के लिए सर्विसेबिलिटी चाहिए। तो सब समझते हैं हम ज्ञान की सेवा कर लेते हैं या वो इजी है, लेकिन ज्ञान की सेवा के लिए जितनी योग्यता चाहिए वो ना हो तो कोई फ़ायदा नहीं होता उसका। और मुझे ऐसा भी लगता है कि एक तो ये बात है कि अपने अंदर धारणा नहीं होती तो तीर नहीं लगता, और दूसरी बात ये भी है कि जब हम एक आत्मा के सम्मुख होते हैं तो ऊपर ऊपर का ज्ञान सुनाना अलग बात है, लेकिन सचमुच जब हम उनकी बातों को सुनते हैं, उनके जीवन की कोई समस्या के सम्मुख होते हैं, तो हम उनको सॉल्यूशन वही देते हैं जो हम अपने जीवन में धारण करते हैं।
ऊपर से ज्ञान सुनाने की बात और है, लेकिन जब दिल से कनेक्शन होगा किसी आत्मा से, तो फिर आप अगर परमात्मा से इतने कनेक्टेड नहीं हैं तो आप उसके इमोशन में बह जाएंगे और वहाँ पर जो आपके जीवन की धारणा होगी आप वही बात उनको सुनाएंगे। और मैं आपको एक बहुत छोटी सी इसमें अनुभव सुनाती हूँ। जैसे मैं आप विचार करना, जैसे आपको कोई कहे कि एक परिस्थिति है कि वो किसी केस में फंसे हुए हैं, है ना, और उस केस में वो जानते हैं कि गलती भी उनसे हुई है और वो फंसे भी हुए हैं, पर वो डर गए हैं क्योंकि फंस गए हैं। तब वो आपको कहें कि अब उस डर को मेरा लॉयर पहचान चुका है और वो लॉयर उस डर को एक्सप्लॉइट भी कर रहा है, है ना, बार बार एक्स्ट्रा पैसे मांगना, फीस मांगना। तो कहें कि मुझे, और फिर मुझे डर है कि मैं जेल चला जाऊंगा तो मैं लॉयर को एक्स्ट्रा पैसे दूं या ना दूं। तो अगर आपके अंदर इतनी धारणा नहीं होगी तो आप कहेंगे अब क्या करें, ऐसी परिस्थिति में तो देना ही पड़ता है, क्योंकि और क्या करेंगे, जेल थोड़ी चले जाएंगे। लेकिन अगर आपको ये समझ होगी कि मैं, मुझसे अगर गलती हुई है तो हाँ ठीक है, अ, कानून भी तो मुझे फट से अंदर नहीं कर रहा ना, एक केस चल रहा है तो केस चल रहा है तो मैं भी अपना बेस्ट दूंगी, लेकिन भय के वश में उसमें काम ना करूं, है ना। ऐसा नहीं कि मैं केस फाइट नहीं करूं, क्योंकि जो कानून का प्रोसीजर है तो वो प्रोसीजर सोच समझ कर ड्रामा अनुसार बना गया है, तो मैं उसको भी ऑनर करूं। अगर वो मुझे अवसर दे रहे हैं तो मैं भी फाइट करूं, लेकिन भय से ना करूं। कर्म की गति में ड्रामा अनुसार यदि कुछ होना होगा तो होगा, मैं एक्यूरेट एफर्ट लगाऊं, मुझे जितना पैसा लगता है मैं दूं, और अगर मुझे लगता है ये पैसा नावाजिब है तो मैं ना दूं। और ऐसा भी नहीं कि मैं कोई उस लॉयर से झड़प में आ जाऊं, उसमें भी मैं ह्यूमिलिटी रखूं कि भाई मेरे पास इतना ही है, आप प्लीज़ मेरी इसी में मदद करिए, है ना, इससे ज़्यादा मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। तो ये जो बातें हैं, लेकिन क्या आप ये सल्यूशन देंगे कि अगर जेल जाना पड़ेगा तो जाएंगे, लेकिन ऐसा थोड़ी है कि एक्सटॉर्शन हो जाए, है ना। तो आप अपना बेस्ट दीजिए, लेकिन जो आपको राइट नहीं लगता है वो वहाँ नहीं करना है। एक गलती के पीछे दूसरी गलती नहीं करनी है, जैसे दुनिया में होता है, है ना। लेकिन अगर अपने अंदर वो धारणा नहीं होगी तो उसको कह सकेंगे क्या?
नहीं कह सकेंगे ये, है ना। या संबंधों में भी कई बार ऐसा होता है कि कई बार आपको सहना होता है, कई बार आपको कदम उठाना होता है। तो अगर आपके अपने जीवन में बैलेंस नहीं होगा शक्तियों का, तो आप सहने की जगह पर कदम उठाने की राय दे देंगे और कदम उठाने की जगह पर सहने की राय दे देंगे, क्योंकि अपने अंदर बैलेंस नहीं है, है ना। तो ये जो बातें हैं, ये मुझे ऐसा लगता है कि जब अपने अंदर एक्यूरेट धारणा नहीं होती तो हम जब किसी को किसी की परिस्थिति के बीच उनकी बात सुनते भी हैं या उनको कुछ गाइडेंस भी देते हैं तो उसमें भी कुछ ना कुछ भूल हो जाती है, है ना, क्योंकि अपनी धारणा नहीं है। और दूसरी बात है कि अगर वो कहते हैं जो हम खुद करते नहीं हैं तो उनको तीर भी नहीं लगता। और फिर बाबा हमें एक और बहुत बढ़िया बात आज बताते हैं कि मानो किसी का कल्याण आपके द्वारा हो भी गया तो ऐसा ना समझें कि मेरे द्वारा हो गया या मैं ही इतना विशेष हूँ जो मेरे, मैंने उसको ज्ञान सुनाया और उसका कल्याण हो गया, क्योंकि मैं वहाँ इंटरवीन करता हूँ जहाँ पर सामने वाली आत्मा की तकदीर होती है, है ना, और निमित्त अच्छा नहीं होता तो मैं खुद अपना कार्य करता हूँ। और यज्ञ में ऐसे बहुत सारे आ, बड़े कार्य भी हुए हैं जहाँ पर उस बड़े कार्य के लिए कोई भी ब्राह्मण आत्मा निमित्त नहीं बनी, और बाबा ने एक आत्मा जिसने कोर्स भी नहीं किया उसको टच कराकर कार्य करा दिया। ऐसा भी बाबा कराता है जहाँ पर बाबा को लगता है कि ब्राह्मण बच्चों ने अपना, अपनी तैयारी नहीं की है तो बाबा का कार्य तो रुकेगा नहीं ना, तो बाबा अपना कार्य कर लेगा। लेकिन वहाँ नुकसान क्या होता है कि जो निमित्त बनकर हमें बेनिफिट होने वाला था वो हमें हमारे पॉइंट्स नहीं मिलते, है ना। जैसे मैं आपको बताऊं, जो जानकी दादी जी को डॉक्टरेट से, डॉक्टरेट डिग्री दी गई, तो वो जो यूनिवर्सिटी जिसने वो कन्फर किया डॉक्टरेट डिग्री, वो यूनिवर्सिटी में किसी ब्राह्मण ने अप्रोच नहीं किया था। एक बार वो जो चांसलर थे या वाइस चांसलर थे, उनकी जो युगल थी वो ऐसे ही मधुबन विजिट पर आई थी और उन्हीं को प्रेरणा मिली कि मैं दादी को डॉक्टरेट डिग्री दिलाऊं, और उन्होंने ये सेवा की। और उस डिग्री से हालांकि दादी को तो क्या ही फ़र्क पड़ा, लेकिन सेवा हुई।
तो वो जो ये ऐसे बहुत सारे कार्य यज्ञ में होते हैं जहाँ पर कोई भी निमित्त नहीं बनता, है ना, जो कोई कि बाबा किसी को भी टच करा के कार्य करा लेता है। तो इसीलिए बाबा कहते हैं कि अगर तुम सर्विसेबल बनोगे तो तुम्हें उसका एवज़ा मिलेगा, नहीं तो ऐसा नहीं है कि मेरी सेवा कोई रुकती है, मैं करा ही लेता हूँ, लेकिन तुम ये नहीं समझना कि तुम्हारे द्वारा सेवा हुई है या तुम उसके लिए क्रेडिट वर्दी हो। <laughs> मैं आपको एक बहुत छोटी सी बात बताती हूँ। एक माता एक बार ना सेंटर आई, तो एक माता को देखी तो बहुत खुश हो गई और मुझे कहती है, दीदी आपको पता है इनको ना मैंने ज्ञान दिया सुनाया था, दीदी आपको पता है मैंने इनको ज्ञान सुनाया था, इसीलिए आज सेंटर पे आई, दीदी मुझे बहुत खुशी है कि मैंने एक आत्मा को निकाला। ऐसे ऐसे बहुत खुश हुई। तो मैंने कहा चलो उसको निकाल तो दिया, कुछ सेवा नहीं करती है, जाओ उसको सेवा करना भी सिखा दो फिर, अगर <laughs> इतना आपने निकाला है और आपका इतना प्रभाव है तो। तो मैंने ऐसे ही उसको लाइटली कह दिया। तो वो माता ना उस माता के पास गई और कहती है अच्छा आप सेंटर आने लगे, मुझे कितनी खुशी है। वो माता उसको ऐसे ब्लैंक लुक दे रही है और कहती मैंने आपको पहचाना नहीं। तो वो कहती मैं आपको मिली थी रास्ते में, मैंने आपको बताया था आप सेंटर जाना। अच्छा अच्छा हाँ हाँ आप मिले तो थे, ये तो मुझे ना न्यूज़पेपर से पता चला था, ये तो <laughs> उस माता को याद भी नहीं है ना। तो ये जो बातें हैं ये हमें समझ कर चलना है कि हम इस अहंकार में ना रहे कि <laughs> हमारे, हमारे से किसी की सेवा हो गई। कई बार आप दस, दस, बीस वर्ष के बाद जानेंगे कि आप जिस बात का क्रेडिट ले रहे हैं उस आत्मा को तो वो याद भी नहीं है <laughs> और उस आत्मा की जो यात्रा है वो किसी और ही कारण से चल रही है। तो बाबा हमें कहते हैं ये नहीं सोचो कि तुम्हारे द्वारा, लेकिन तुम जब सर्विस के महत्व को और सर्विसेबल बनने पे अटेंशन देते हो ना, तो तुम जहाँ भी खड़े होगे वहाँ तुम्हें क्रेडिट मिल जाएगा। बाबा अपनी सेवा तो करता ही है, लेकिन तुम्हें उसका एवज़ा ज़रूर मिल जाएगा, तुम्हें उसकी दुआएं भी मिल जाएंगी। आत्मा को भी ऐसा लगेगा कि उसको बाबा की दृष्टि आपसे मिली, मिलती तो बाबा की दृष्टि है, लेकिन अगर आप क्लीन एंड प्योर होके वहाँ हैं तो आत्मा को लगेगा कि मुझे इस आत्मा के द्वारा मिले और आपको भी उसकी दुआएं मिलेंगी। तो ये बातें बाबा आज हमें समझाते हैं। फिर बाबा हमें कहते हैं कि रोने की बात आज, है ना, रोना और हंसना। सोचो भगवान क्या नहीं सिखाता। <laughs> कभी कभी बड़ा वंडर लगता है कि आज आपको कोई पूछे कि भगवान ने क्या सिखाया, तो भाई भगवान ने आज रोना और हंसना सिखाया <laughs> है ना। लेकिन सच बात है कि हमें कुछ भी नहीं आता। सोलह कला संपूर्ण बनेंगे ना तो अभी नो कला है, हमें रोना हंसना तक नहीं आता, है ना। तो बाबा हमें कहते हैं कि रोना नहीं है, है ना। रोना क्या होता है? रोना एक तो आँखों से रोना होता है, है ना, जो कई रोते हैं आँखों से रोते हैं आंसू बहा के, बहुत बैठे हैं, कईयों को तो जानते हैं हम, है ना, कि आँखों से आंसू बहा बहा के रोते, ऐसे वाले भी बैठे। और फिर दूसरा मन का रोना भी होता है, कंप्लेंट करना, है ना। तो ये सारी रोने के बहुत सारे तरीके हैं। तीसरा होता है ऑप-, रोना ऑपोजिट ऑफ खुश रहना। जो सदा हर्षित नहीं रहता वो रोता रहता है। देखना आप किसी किसी के लिए ना कहते हैं ये तो सारे दिन रोते ही रहते हैं, है ना। वो कोई रोता नहीं है, लेकिन उसको अपनी जीवन में हर चीज़ के प्रति उसको कंप्लेंट है। हाँ, मुझे ये भी करना पड़ता है, वो भी करना पड़ता है, सांस भी लेना पड़ता है, उठना भी पड़ता है, जीना भी पड़ता है, है ना। तो <laughs> ऐसे वाले भी होते हैं। उनको पूछो उनको करना क्या है, है ना, चौबीस घंटे में करना क्या है, तो उनको कुछ भी नहीं करना, है ना। मुझे ऑफिस भी जाना पड़ता है, मुझे खाना भी बनाना पड़ता है, मुझे बच्चों को भी संभालना पड़ता है, मुझे जॉब भी करनी पड़ती है, है ना, सो के उठना भी पड़ता है। तो भाई पढ़ना तो दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा ना। अब वो तो <laughs> उसको तो अब आप उसको ये तो नहीं कर सकते कि आप जिए ही ना। लेकिन कई ऐसे होते हैं जीने में ही भारी हुए जा रहे हैं, देखा है ऐसों को? हम्म? रोज़ ऑफिस जाना पड़ता है, रोज़ ऑफिस जाना पड़ता है, रोज़ ऑफिस जाना पड़ता है, लेकिन सैलरी के लिए नहीं कहते हर महीने सैलरी आती है, हर महीने सैलरी आती है, हर महीने सैलरी आती है, <laughs> नहीं कहते, है ना। तो ये जो रोना है ये बड़ा इंटरेस्टिंग रोना है, है ना। और सबसे बड़ी बात है, wherever attention goes energy flows and that thing grows. अगर आपको कोई दर्द है शरीर में, या कोई आपको लगता है समस्या है, कोई आपको फ्रीडम आपको लगता है मिलनी चाहिए पर नहीं है, और अगर आप अपनी उस सो कॉल्ड प्रतिकूल परिस्थिति पर बार बार अपना ध्यान देंगे और उसको बार बार वर्णन करेंगे तो वो परिस्थिति बढ़ेगी, कोई घटेगी नहीं, है ना। इसीलिए तो कहते हैं ना, बाबा के लव में मर्ज कर दो।
बाबा के प्यार में अपने कंप्लेंट्स को मर्ज कर देना चाहिए। आप अगर अपने कंप्लेंट्स की फ़ाइल को इतना बार बार उगारेंगे तो कंप्लेंट्स की जो बातें हैं वो बढ़ेंगी, अटेंशन जाएगा और एनर्जी जाएगी और वो परिस्थितियाँ बढ़ती चली जाएंगी। तो रोने वाले कभी अपनी प्रॉब्लम का सल्यूशन नहीं कर रहे, उस प्रॉब्लम को बढ़ा रहे हैं। कोई घाव होता है उसको आप दवाई लगाएंगे कि आप उसको खुरेच खुरेच के और खून निकालते रहेंगे? तो ये जो दिन रात मुझे ये करना पड़ता है वो करना पड़ता है, ये क्या है? ये उसको कुरेद कुरेद के उसको और हील होने से दूर करना है। तो हमें एक तो मैं हमेशा ये एग्ज़ाम्पल देती भी हूँ और ये सवाल भी पूछती हूँ कि मान लो आपके जीवन में कोई भी नहीं है और कुछ भी करने को नहीं है, तो आप अंदाज नहीं लगा सकते 24 घंटे कितना मुश्किल हो जाएंगे पार करने। फ़ोन कहाँ तक देखेंगे? जब तक गर्दन खराब हो जाएगी, आंखें खराब हो जाएंगी, तभी तहीं वहीं तक तो देखेंगे ना। इतनी कैपेसिटी नहीं है कि हमेशा फ़ोन देख ले, है ना। तो ये हम पहचान नहीं पाते कि हमारे को जो भी इस कर्म क्षेत्र में कार्य मिला हुआ है उसके लिए हमें सारे दिन रो रोते नहीं रहना होता, है ना। और कई कहते हैं, कई ऐसे भी होते हैं, कहेंगे ये हो गया वो हो गया, नहीं तो हम भगवान के बन जाते, है ना, हम पहले आ जाते तो भगवान के बन जाते, उसके भी रोना रोते रहेंगे। एक बार बाबा के सामने, बाप दादा के सामने एक बहन थी, तो रो रो कर बहुत रोई, बाबा के सामने बैठी ना तो रोती ही चली गई। तो बाबा ने पूछा क्या हुआ? तो कहती बाबा मैं पहले नहीं आई। तो बाबा ने कहा अभी जब से आई क्या किया? हाँ, जब से आई क्या किया? कुछ नहीं किया, है ना। तो ये जो बातें हैं ये समझने की बातें है ना। और हम खाली कहें कि ये होता तो ऐसा होता, ऐसे तो दुनिया में सभी कहते हैं। लेकिन अगर हमें बाबा इतना अच्छा लगता है तो हमने कुछ भी नहीं किया अभी तक, और हम सोचते हैं कि अगर ये परिस्थिति नहीं होती तो हम सब कुछ कर देते, ये तो ख्याली पुलाव है ना, तो उससे कुछ नहीं होता। तो बाबा कहते हैं ये रोना, इस पर अटेंशन देना, सारे दिन कंप्लेंट, सारे दिन ये होता है वो होता है। और मैं आपको बताऊं, आप जिसके सामने रोते हैं ना, उसके मन से कोई दुआएं नहीं निकलती आपके लिए।
है ना? किसी के मन से आपके सामने कोई बार बार कहे मैं ये करता हूँ, मैं ये करता हूँ, आपके अंदर कमेंट्री चलना शुरू हो जाती है, तो क्या मेरे पे एहसान करते हो, मुझे क्यों बता रहे हो? चलती है कि नहीं चलती? तो आप भी जब किसी को कहते हो तो उसके अंदर भी यही चलता है, हमारे पे एहसान थोड़ी कर रहे हो। हाँ, कई सेंटर पर आते हैं, हमें दुनिया भर की बातें कहेंगे, हमें ये भी करना होता है, वो भी करना होता है, हमारे लाइफ में ये प्रॉब्लम भी है, वो प्रॉब्लम भी है, तो कोई दुआएं नहीं मिलती। <laughs> वो अलग बात है कि दुआओं का ऑपोजिट नहीं देते क्योंकि वो संस्कार नहीं है, लेकिन ऐसी बातें दुआएं नहीं खींचती, है ना। इसको समझना है, है ना, कर्म की गति को समझ कर चलना है। और फिर दूसरा एक रोना होता है, किसी के सामने भी बैठेंगे ना, थोड़ा सा कंफर्टेबल होंगे, आंखों से आंसू बहने शुरू होते हैं। कौन कौन है ऐसे? थोड़ा कंफर्टेबल, थोड़ा कोजी हो जाएंगे, आंखों से आंसू बहने शुरू हो जाएंगे। हाँ? और फिर कहेंगे बस आपके सामने आंसू निकल, दसों को कहते हैं ऐसे, बस आपके सामने आंसू निकल आते हैं हमारे, है ना? तो कितना भरा पड़ा होता है अंदर, जो किसी के सामने भी बैठते हैं तो आंसू निकल आते हैं। तो ये संस्कार बाबा के बच्चों में नहीं होना चाहिए। और बाबा ऐसे बच्चों को कहते हैं, क्या कहते हैं, विधवा, जिसको शिव साजन का सुख समझ में नहीं आया। देखो मैं आपको एक बहुत बढ़िया बात बताती हूँ। आज एक माता आई, उसने मुझे बताया कि वो ज्ञान में है माता, 2011 में कुछ वर्ष पहले उसके युगल ने शरीर छोड़ दिया, है ना। तो मुझे कहती, उसके बाद वो ज्ञान में आई, लेकिन कहती मुझे दीदी रोना नहीं आया मेरे युगल ने शरीर छोड़ा तो, और मुझे सबने कहा ये रोई नहीं, ये रोई नहीं। फिर मैं ज्ञान में आई तो मुझे पता चला कि मैं क्यों नहीं रोई। मुझे तब पता चला कि मुझे उस समय रोना क्यों नहीं आया। मुझे लिटरली ऐसा नहीं लगा कि मेरा क्या होगा, मुझे ये ज़रूर लगा कि ये क्या हो गया, ये कुछ हो गया, अचानक हो गया, शौक लगा, लेकिन मुझे रोना नहीं आया। और मुझे कभी ऐसा नहीं लगा मेरा क्या होगा या मैं अब कैसे जीऊँगी, ऐसा मुझे कभी नहीं लगा। और जब मैं ज्ञान में आई तो मुझे लगा कि अच्छा, जब मेरा पतियों का पति बैठा है तो मुझे इसीलिए रोना नहीं आया उस समय।
तो बाबा हमें कहते हैं कि जिस आत्मा को, है ना, भले ही उसका पार्ट बाद में खुला, लेकिन आत्मा के अंदर अगर मैं आत्मा हूँ और मेरा बाबा मेरे साथ है, ये आत्मा के अंदर पक्की धारणा है, तो उसको कभी रोना नहीं आएगा। और मैं आपको ये एक प्रैक्टिकल जो एक आत्मा ने मुझे आज बताया वो बात बता रही हूँ, और ये आज ही हुआ। तो ये भी ड्रामा अनुसार सबको बाबा एक मैसेज देना चाहते हैं, तो वो बात सामने आती, वो अनुभव सामने आता है, है ना। तो बाबा ये बातें हम सबको समझाते हैं बच्चों को कि तुम्हें परमात्मा मिला, कोई आए कोई जाए, रोना सिर्फ ये नहीं कि कंप्लेंट या परिस्थिति, किसी ने भी शरीर छोड़ दिया तो भी मुझे रोना नहीं आना चाहिए। मेरा सर्व संबंधी अभी जिंदा है, बैठा है, मेरा बाबा मेरे साथ बैठा है, मुझे रोना नहीं आ सकता, है ना? इतना आत्मा के अंदर धारणा होनी चाहिए। और बाबा आज कहते हैं कि जो बच्चा ऐसा रोना मुक्त होता है ना, रोना प्रूफ, बाबा ये शब्द यूज़ करता है, आज तो नहीं बोला बाबा ने, लेकिन रोना प्रूफ कहता है बाबा। तो जैसे जो ऐसे रोना प्रूफ होते हैं ना, वो ज्ञान सुना सकते हैं। जो आत्मा रोती है वो कभी ज्ञान नहीं सुना सकते, है ना। क्योंकि आपकी सेवा क्या है? सेवा तो यही है ना, कोई रोता हुआ आए और हंसता हुआ जाए, कोई रोता हुआ आए और हंसता हुआ जाए, यही तो सेवा है। सेवा और क्या है? लेकिन अगर खुद के अंदर रोने की आदत होगी तो आप उसकी बातों को सुनकर समझकर उसको हंसता हुआ नहीं विदा कर सकेंगे, क्योंकि अपने अंदर ही वो कोई ना कोई बात ट्रिगर कर जाएगी। जो बात आपको रुला सकती है उस बात को सुनकर आप उसको नहीं मुस्कुराना सिखा सकेंगे, क्योंकि उस बात को पार करना तो आपने खुद ही ने नहीं सीखा है, है ना। तो बाबा हमें कहते हैं ऐसे बच्चे फिर सेवा नहीं कर सकते जो जिनको रोना आता है। हाँ, तो कौन-कौन है ऐसे सेवाधारी जो कभी रोते नहीं हैं और कोई भी आ जाए उसको रोना प्रूफ बना सकते। जो धारणा स्वयं में होगी वही तो कराएंगे ना, ठीक है। तो ऐसे सेवाधारी बनना है, कभी मुख से मन से कोई कंप्लेंट नहीं। प्रभु प्रे-, प्रभु, प्रभु मिलन की प्राप्ति मिली है हमें, अभी भी रोएंगे क्या, है ना। और आज बाबा ये भी कहते हैं फिर ऑपोजिट, हम्म, जोर से हंसना भी नहीं है।
<laughs> क्योंकि देह अभिमान होता है ना, दोनों तरफ होता है। एक ये है कि रोते हैं तो वो भी देह अभिमान है, क्योंकि देह अभिमान मतलब क्या, एक्साइटमेंट है ना, या इमोशनल होना। तो जब जोर से हंसते हैं वो भी देह अभिमान है। बाबा कहते हैं मुस्कुराना ये है आत्मिक स्थिति। तो बाबा हमें नहीं रोना और कैसे हंसना, वो दोनों बातें आज सिखा रहे हैं। तो ये हुई वाचा सेवा की क्वालिफिकेशन। फिर बाबा हमें कहते हैं कि स्थूल सेवा, भोजन बनाना, सफाई में मदद करना, ये सारी भी सेवा है। और बाबा कहते हैं हालांकि मुझे ज्ञानी तो बच्चे बहुत प्रिय हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि बाकी सेवा की वैल्यू नहीं है, बाकी सेवा की भी बहुत वैल्यू है। और बाबा हमेशा मुरली में भोली दादी का नाम लेते हैं। भोली दादी भंडारा संभालती थी, भोजन बनाती थी यज्ञ में, और बाबा उनका नाम मुरली में कई बार लेते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर हम स्थूल सेवा संभालते हैं तो उस वो बाबा को दिखती नहीं है। बाबा को उन बच्चों के प्रति भी बहुत प्यार होता है। और फिर जैसे यज्ञ सेवा, जिसको हम यज्ञ को सपोर्ट करना है ना, फाइनेंशियली सपोर्ट करना, उसकी सेवा तो कई बच्चे समझते भी हैं और वो सबसे इजी सेवा है, है ना, क्योंकि <laughs> उसके लिए क्वालिफिकेशन सिर्फ ये होती है कि हम बाबा की याद में धन कमा रहे हैं। और बाबा फिर संबंध संपर्क की सेवा को भी आज अंडरलाइन कराते हैं। संबंध संपर्क की सेवा क्या होती है? कई आत्माएं रोज़ हमारे संबंध में, संपर्क में आती हैं। हम सब जीवन में, है ना, परिवारों में रहते हैं, समाज में रहते हैं, तो हमारे संबंध संपर्क में कई आत्माएं आती हैं और हम अपने जीवन से उनकी सेवा कर सकते हैं। हम अपने जीवन से, अपनी चाल चलन, उठने बैठने से उनको प्रेरणा दे सकते हैं कि वो भी बाबा की तरफ रुझान रखें। मैंने कई बार ये बात सुनाई है, मैं आपको आज फिर भी सुनाऊंगी। एक बार एक माता ना सेंटर पर आई, तब सेकंड फ्लोर पर सेंटर होता था, तो ऐसे ना बहुत, अम, अ, बहुत नखरे वाली है <laughs> और दो, दो सेट सीढ़ी क्या चढ़ी उसने, वो बिल्कुल हाफ गई और ऊपर आकर बैठकर कहती है यहाँ लिफ्ट नहीं है, यहाँ लिफ्ट क्यों नहीं लगवा लेते? तो मैंने कहा हाँ कोई नहीं, लगवाएंगे लिफ्ट भी, आप बैठो, है ना। तो फिर बैठी, उसके बाद थोड़ी देर के बाद कहती है मुझे ना कोर्स करना है।
तो मैंने कहा वो तो ठीक है, पर आप यहाँ पहुँचे कैसे? <laughs> उसके कोई भी हाव भाव से मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि ज्ञान में इंटरेस्टेड होनी चाहिए। तो मैंने उसको पूछा आप पहुँचे कैसे? तो कहती कल मैं ना एक शादी में गई थी, तो वहाँ पर एक मेरे एक संबंधी हैं, वो हस्बैंड वाइफ हैं, और उस शादी में एक सिचुएशन आ गई, वहाँ पर कुछ चोरी हो गया। तो ये दोनों ना कोने में बैठ गए और आंखें खुली और पता नहीं क्या कर रहे हैं, और ये बीके हैं और ये दोनों कुछ कर रहे थे, और मुझ और बाद में ये लोग पूरे शांत, और ये एग्रीव्ड पार्टी थे, मतलब इन्हीं का चोरी हुआ था, लेकिन ये बिल्कुल शांत और कोने में पता नहीं बैठ के क्या कर रहे हैं आँख खोल के। और उसके बाद वो धन मिल भी गया जो चोरी हुआ था, और फिर ये शांति से उठ गए। ऐसा लगा जैसे ये कुछ किए और वो पैसा मिल गया। तो मुझे ऐसा लगा ये क्या कर रहे थे ऐसा बैठे बैठे। तो मैं गई और मैंने कहा आप लोग क्या कर रहे थे और आप लोग कौन हैं और क्या ये प्रैक्टिस है? तो कहते हैं हम बीकेज हैं, हम योग कर रहे थे। तो जब और कुछ नहीं कर सकते तो बाबा को याद कर रहे थे कि वहाँ से सल्यूशन निकले। तो मुझे लगा ये तो मुझे भी सीखना है। तो मैं रात को दो बजे वापस आई हूँ और मैं आज आठ बजे आपके पास पहुँच गई हूँ, मुझे जल्दी जल्दी सिखा दो, है ना, जो जो भी सिखाना है। <laughs> तो तो आप सोचो कि संबंध संपर्क की सेवा कैसी होती है, है ना। एक आ, एक आत्मा, और आप देखो युगल जो है कितने पावरफुल कि अपना कुछ चोरी हो गया है, एक वायुमंडल ऐसा पतित है, लेकिन सब उसमें थोड़ा डिस्टर्ब्ड हो गए हैं, लेकिन उन दोनों ने अपना स्वमान नहीं छोड़ा और बाबा को याद किया, तो उस तपस्या से एक आत्मा निकल आई, है ना। तो बाबा कहते हैं कि ऐसे जो धारणा युक्त आत्माएं होती हैं उनके संबंध संपर्क से, और मैं आपको बताऊं ये तो संबंध की बात है, संपर्क की बात मैं आपको बताती हूँ। आज एक माता आई, उसने मुझे कहा कि उसने कोर्स किया, वो क्लास करती है और वो सब कुछ कैसे, वो ट्रेन में एक बार एक बहन से मिली जो बीके हैं, और उस ट्रेन की सफ़र में पाँच मिनट जो उसने बिताए, उससे उसको प्रेरणा मिली कि वो कोर्स करे और आज ज्ञान सुनती है। बाबा के घर इतनी दूर से वो आई थी, उसने कोर्स भी किया, इतनी दूर से बाबा के घर भी आई, तो कितने किलोमीटर्स ट्रैवल करके भी, क्योंकि वो एक संपर्क, एक कांटेक्ट छोटा सा उस आत्मा के साथ हुआ था। तो जिन बच्चों में धारणा होती है उनके संबंध से तो सेवा होती है, संपर्क से भी सेवा हो जाती है।
ठीक है, तो ये बातें समझ कर चलना है। हमें अपना जीवन ऐसा दर्शनीय मूर्त बनाना है कि हमारे जीवन से, हमारे हर कर्म से सेवा हो। ओके, ओम शांति।